सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो नए वीडियो के नोटिफिकेशन मोबाइल में प्राप्त करने के लिए बेल आइकॉन दबाएं। साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका D and K Academy के वीडियोस में। मैं हूं Bhagwat Dangi, founder D and K Academy. बात करेंगे हम भारतीय राज्य व्यवस्था के पच्चीसवें वीडियो की और हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो संघीय कार्यपालिका और संघीय कार्यपालिका का ये पांचवा वीडियो है। आज की वीडियो में बात करेंगे संघीय मंत्री परिषद की, यानी या फिर केंद्रीय मंत्री परिषद के बारे में कि आखिर मंत्री परिषद क्या होती है, उसके क्या स्तर होते हैं और उसके क्या क्या काम होते हैं, आ, क्या उसकी एलिजिबिलिटी होती है, बहुत सारी चीज़ों के बारे में काफ़ी विस्तार से हम इसको चर्चा करेंगे। यदि सीरीज़ के आपने और वीडियोज़ को नहीं देखा तो उन वीडियोज़ को आप ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, संघीय मंत्रिपरिषद की बात करें, यद्यपि सैद्धांतिक रूप से संविधान द्वारा प्रदत्त की गई समस्त शक्तियां, कार्यपालिक शक्तियां जो होती हैं वो राष्ट्रपति में निहित है। सैद्धांतिक का मतलब ये होता है कि कहने के लिए या लिखने के लिए, ठीक है, मतलब कहने के लिए तो सारी शक्तियां जो है संविधान की जो भी शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति में निहित है, लेकिन अगर सही से देखा जाए तो उन समस्त शक्तियों का प्रयोग जो है मंत्रिपरिषद द्वारा होता है या वो सारी की सारी शक्तियां मंत्रिपरिषद में निहित हैं। वास्तव में सभी शक्तियों का प्रयोग जो है मंत्रिपरिषद ही करती है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में यह उल्लेखित है कि राष्ट्रपति को उसकी सहायता शक्तियों को प्रयोग करने में सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी और उस मंत्रिपरिषद का जो प्रधान होगा वो प्रधानमंत्री होगा। राष्ट्रपति उसकी सलाह के अनुसार कार्य करेगा, लेकिन राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर पुनर्विचार करने की अपेक्षा कर सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ तो ये है कि जो राष्ट्रपति होगा वो किसकी सलाह पर कार्य करेगा, तो वो मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करेगा। मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष या प्रधान कौन होगा, प्रधानमंत्री होगा। और राष्ट्रपति उसी की सलाह पर, यदि मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को कोई सलाह देती है तो राष्ट्रपति उसे एक बार पुनर्विचार करने की अपेक्षा कर सकता है, लेकिन अंततः उसे मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही कार्य करना होगा। राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। संघीय स्तर पर संवैधानिक तंत्र के अवरुद्ध हो जाने तथा राष्ट्रपति के सीधे शासन में परिप्रेक्ष्य में कोई उपबंध नहीं है, जैसा कि राज्यों में होता है। जब राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है, यानी संविधान में जो व्यवस्था की गई है उस व्यवस्था के अनुरूप शासन नहीं चलता, तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है। लेकिन केंद्र के स्तर पर ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि केंद्र में राष्ट्रपति शासन लगे या राष्ट्रपति शासन करे, वहाँ तो सरकार चाहिए ही चाहिए है। आ, तो ये एक इम्पॉर्टेंट है। विशेषतया बयालीसवां और चवालीसवां जो संवैधानिक संशोधन हुआ उसके बाद राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी हो गया कि वह मंत्री परिषद के परामर्श को स्वीकार करे, यानी कि राष्ट्रपति को ये आ, करना ही था।
लेकिन राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह की स्वीकृति कोई स्वतः यांत्रिक प्रक्रिया नहीं है कि मंत्रिपरिषद ने कहा और राष्ट्रपति ने आंख बंद करके उस चीज़ को मान लिया। राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के वह उस विचार करते समय अपनी बुद्धि का प्रयोग करे और चौवालीसवें संविधान संशोधन राष्ट्रपति को इस बात का अवसर प्रदान करता है कि वह मंत्रिपरिषद को सलाह और चेतावनी दे और किसी मामले पर पुनर्विचार किए जाने का आग्रह करे, उसके उपरांत ही प्रस्तावित कार्यवाही को स्वीकार करे और उस पर अपने अनुमोदन की मोहर लगाए। यानी राष्ट्रपति चाहे तो मंत्रिपरिषद को सलाह दे सकता है, कोई चेतावनी दे सकता है, कोई मामला जो मंत्रिपरिषद ने उसके पास पहुंचाया है उस पर कह सकता है कि आप एक बार इस पर विचार कर ले, सोच ले, और उसके बाद यदि उसको विचार करके पुनः मंत्रिपरिषद पहुंचाती है तो फिर उसको स्वीकृति प्रदान करे। चलिए अब देखते हैं आखिर मंत्रिपरिषद होती क्या है, मंत्रिपरिषद बनती किससे है। अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार प्रधानमंत्री का चयन कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और किसको राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बनाता है? उसको जिसने लोकसभा में बहुमत प्राप्त किया है और जिस दल ने बहुमत प्राप्त किया है उसके नेता को या उसके जो नेता होता है जिसको सभी जीते हुए लोग कहते हैं कि ये हमारा नेता है, उसको प्रधानमंत्री बनाया जाता है। अन्य मंत्री जो होते हैं प्रधानमंत्री के अलावा, वो प्रधानमंत्री सलाह देता है राष्ट्रपति को, फिर राष्ट्रपति द्वारा उनको नियुक्त किया जाता है। मंत्री जो होता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं और प्रसाद पर्यंत का मतलब ये होता है कि जब तक राष्ट्रपति की इच्छा है या जब तक राष्ट्रपति की मर्जी है तब तक पद धारण करते हैं मंत्री। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि एक्चुअल में राष्ट्रपति की तो कोई मर्जी होती ही नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति की कोई वैयक्तिक या निजी मर्जी नहीं होती है, उसका कोई विवेक नहीं होता है, वो बेचारा काम करता है किसके आधार पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो यहाँ पर जो मंत्री होते हैं वो ये समझ लीजिए कि प्रसाद पर्यंत जो है प्रधानमंत्री के अनुसार उनको चलना होता है। जो मंत्रिपरिषद होती है वो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ये उत्तरदायी होने का मतलब क्या है? <clears throat> देखिए, सामूहिक रूप से उत्तरदायी होने का मतलब ये है कि मंत्री परिषद द्वारा कोई भी निर्णय लिया जाता है या किसी मंत्री आ, कोई मंत्री परिषद ने कोई निर्णय लिया तो वो जो निर्णय होगा पूरी मंत्री परिषद का माना जाएगा और उसके लिए लोकसभा के अंदर मंत्री परिषद को क्वेश्चन किया जा सकता है। और यदि मंत्री परिषद लोकसभा में अपना बहुमत सिद्ध नहीं करती, यानी कि वो ये नहीं सिद्ध कर पाती कि उनके पास इतनी संख्या है कि वो सरकार बनाकर रख सकें, तो वो सरकार खत्म हो जाती है। और यही होता है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होना सामूहिक रूप से। यदि एक मंत्री के खिलाफ भी लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो यही माना जाता है कि सरकार लोकसभा में अब सरकार के प्रति विश्वास नहीं है और वो अपना इस्तीफा उसे सामूहिक रूप से देना होता है।
मंत्री अपने पद और गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति के समक्ष लेते हैं और कोई मंत्री जो निरंतर छह माह की किसी अवधि तक संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं रहता, वह अवधि की समाप्ति पर मंत्री पद धारण नहीं कर सकता। इसका मतलब एक और है कि कोई व्यक्ति बिना किसी संसद का, बिना किसी सदन का सदस्य हुए भी मंत्री बन सकता है, लेकिन उसे छः माह के अवधि के अंदर सदन के किसी भी आ, सदन का संसद के किसी भी सदन का सदस्य बनना होना बना होना आवश्यक है। जैसे अभी आपने देखा कि जो चुनाव हुए थे इस बार लोकसभा के चुनाव, उसमें स्मृति ईरानी जो थी वो हार गई थी, उसके बाद उन्हें मंत्री बनाया गया था, बाद में उन्हें राज्यसभा से सांसद बनाया गया। तो यानी बिना कोई संसद संसद के किसी सदन के सदस्य हुए कोई मंत्री बन सकता है और यही बात प्रधानमंत्री के बारे में भी लागू होती है। चलिए बात करेंगे मंत्रिपरिषद के निर्माण की। तो संविधान के इक्यानवेवें संविधान संशोधन जो दो हज़ार तीन में हुआ था, उसके अंतर्गत यह व्यवस्था की गई कि संसद के किसी भी सदन के सदस्य को जिसे दसवीं अनुसूची के अंतर्गत सदस्यता के अयोग्य सिद्ध कर दिया गया है, दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से संबंधित है और उसके अंतर्गत यदि किसी को अयोग्य सिद्ध कर दिया गया सदस्यता के, तो उसके मंत्री बनने के लिए भी उसे अयोग्य माना जाएगा तथा उसे मंत्री नियुक्त नहीं किया जा सकेगा। यह ध्यान रखिएगा, ये व्यवस्था की गई है। इस प्रकार यह सदस्य सदन की अवधि की समाप्ति तक या जब तक कि पुनर्निर्वाचित ना हो, उसे जो भी पहले हो मंत्री नहीं किया जा सकता। यानी कि किसी व्यक्ति को सदन की सदस्यता से हटा दिया, मना कर दिया कि अब आप सदन के सदस्य नहीं हो सकते, तो वो मंत्री नहीं बन सकता। और कब तक नहीं बन सकता? जब तक कि वो पुनः चुनकर सदन का सदस्य ना बन जाए या फिर उस अवधि के लिए जिस अवधि के लिए उसे संसद की सदस्यता से रोका गया है उस अवधि की समाप्ति के बाद या उसके पुनः सदस्य बनने तक जो भी पहले हो वो मंत्री नियुक्त नहीं हो सकता है, उसके बाद मंत्री बन सकता है। राष्ट्रपति जो होता है उसके लिए ये कंपलसरी है कि बहुमत दल के नेता को ही प्रधानमंत्री पद के लिए आमंत्रित करे। राष्ट्रपति ऐसा नहीं कर सकता कि वो कि कोई ऐसा दल है जिसको बहुमत प्राप्त नहीं हुआ है और उसके नेता को प्रधानमंत्री पद के लिए आमंत्रित कर दे। उसके लिए जो प्रधान जो जिस जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उसी को आमंत्रित करेगा। लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं जब किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं होता, तो उस स्थिति में राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की नियुक्ति में स्वविवेक से कार्य करने का अवसर मिल जाता है और वो लोकसभा में किसी भी दल का बहुमत अस्पष्ट हो तब ये मिलता है। उस समय बहुमत वाले दल में से कोई निश्चित नेता नहीं रहे या प्रधानमंत्री के पद के दो प्रभावशाली उम्मीदवार हों, तो इस समय जो है राष्ट्रपति विवेक का अपने विवेक का काम कर सकता है। राष्ट्रीय संकट के समय राष्ट्रपति लोकसभा को भंग करके कुछ समय के लिए स्वेच्छा से काम चलाऊ सरकार का नेता मनोनीत कर सकता है। ध्यान दीजिएगा, लोकसभा को भंग कर सकता है और लोकसभा को भंग करने के बाद खुद सरकार नहीं चलाएगा, एक काम चलाऊ सरकार बनाएगा, काम चलाऊ नेता बनाएगा और वो ही जो है सरकार का काम काज देखेगा।
चलिए अब मंत्रिपरिषद की संरचना को देख लेते हैं कि आखिर मंत्रिपरिषद की संरचना क्या होती है। संविधान केवल मंत्रियों का उल्लेख करता है, वह मंत्रिमंडल के मंत्रियों, उपमंत्रियों आदि के रूप में किसी मंत्री के वर्गीकरण या श्रेणीक्रम का उल्लेख नहीं करता, लेकिन मंत्रिपरिषद का उल्लेख करता है। संविधान में ये कहा गया है कि मंत्री होंगे और उन मंत्रियों की एक मंत्रिपरिषद होगी, लेकिन जैसे कि वर्तमान में मंत्री होते हैं, उपमंत्री होते हैं, राज्य मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार होते हैं, कैबिनेट मंत्री होती है, इस तरह की कोई बात संविधान के अंदर नहीं लिखी है। व्यवहार में ये बात है। मंत्रिमंडल दो अप टर्म है, एक है मंत्रिमंडल और दूसरा है मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद जो है वो ब्रॉड टर्म है, उसके अंदर सरकार के सभी मंत्री शामिल होते हैं, जबकि मंत्रिमंडल के अंदर महत्वपूर्ण विभागों के मंत्री ही शामिल होते हैं जो कैबिनेट की बैठक में भाग ले, लेते हैं, और मंत्रिमंडल का जो गठन होता है वो कैबिनेट स्तर के मंत्रियों से होता है। कैबिनेट मंत्रियों के कार्य में सहायता के लिए जब राज्य मंत्रियों और उप मंत्रियों को नियुक्त किया जाता है तो इन समस्त मंत्रियों के समूह को मंत्रिपरिषद कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, कैबिनेट मंत्री जिनके पास अपना स्वतंत्र मंत्रालय होता है वो महत्वपूर्ण मंत्रालयों के मंत्री होते हैं, और वो जो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में कैबिनेट मंत्रियों की बैठक होती है और उसमें भाग लेता है वो होते हैं कैबिनेट मंत्री, और उन मंत्रियों की सहायता के लिए राज्य मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है, उपमंत्रियों की नियुक्ति की जाती है, और इन उपमंत्री, राज्य मंत्री और कैबिनेट मंत्री, इन सबको मिलाकर कहा जाता है मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद तीन स्तर होते हैं। पहला होता है कैबिनेट स्तर का मंत्री, दूसरा होता है राज्य स्तर का मंत्री, तीसरा होता है उपमंत्री। ये तीन स्तर होते हैं, लेकिन मंत्री चार तरीके के होते हैं। ये स्तर है, कैबिनेट एक स्तर हो गया कैबिनेट स्तर के मंत्री का, एक हो गया राज्य स्तर के मंत्री का। राज्य स्तर का मंत्री दो प्रकार का होता है, एक होता है राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, स्वतंत्र प्रभार, और एक सिर्फ राज्य मंत्री होता है। तो ये दो स्तर होते हैं राज्य मंत्री के। इस तरह से चार प्रकार के मंत्री होते हैं। वर्ष दो हज़ार आठ तक संविधान में यह नहीं लिखा था कि मंत्री परिषद में कितने कितने मंत्री होंगे। प्रधानमंत्री उतने मंत्री नियुक्त कर सकता था जितने वो चाहे, लेकिन दो हज़ार आठ में संविधान का इक्यानवेवां संविधान संशोधन हुआ और उसमें स्थिति बदल गई। अब यह व्यवस्था की गई है कि प्रधानमंत्री सहित सभी मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती। मतलब लोकसभा की जितनी सदस्य संख्या है उसका पंद्रह प्रतिशत लोग हैं जो मंत्री बन सकते हैं, उससे अधिक नहीं हो सकते। ये उसको निश्चित कर दिया गया है। अब देखेंगे मंत्रियों के विभिन्न श्रेणियों के बारे में। देखिए, मंत्रिपरिषद के सभी मंत्री एक ही पंक्ति या एक ही श्रेणी के नहीं होते। संविधान में मंत्रियों का विभिन्न पंक्तियों में वर्गीकरण किया गया है और व्यवहार के अंदर चार श्रेणियां हैं। पहला जो होता है कैबिनेट मंत्री होता है। ऐसे मंत्री जो मंत्रिमंडल की प्रत्येक बैठक में उपस्थित होने और भाग लेने का जिन मंत्रियों को अधिकार होता है वो मंत्री होते हैं कैबिनेट मंत्री।
अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपात की उद्घोषणा के लिए सलाह प्रधानमंत्री और अन्य कैबिनेट मंत्री मिलकर देंगे, ये व्यवस्था की गई है। और ये पहली बार कैबिनेट मंत्री शब्द या मंत्रिमंडल शब्द जो है संविधान के अंदर जोड़ा गया है। जो मूल संविधान था उसमें कैबिनेट मंत्री शब्द का उल्लेख नहीं किया गया था। चौवालीसवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ, उसमें कैबिनेट शब्द को अनुच्छेद तीन सौ बावन में जोड़ा गया। अब दूसरा जो होता है स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री, ध्यान दीजिएगा ये राज्य मंत्री का मतलब स्टेट यानी कि प्रदेशों के मंत्री नहीं होता, ये केंद्र का मंत्री होता है और पूरे भारत का मंत्री होता है, लेकिन नाम सिर्फ नाम राज्य मंत्री होता है, उसका किसी राज्य विशेष से कोई संबंध नहीं होता। यह जो होता है कैबिनेट मंत्री के अधीन काम नहीं करता है, इसके पास जो होता है स्वतंत्र प्रभार होता है, या उसके विभाग से संबंधित कोई विषय मंत्रिमंडल की कार्यसूची में होता है तो उसे बैठक में उपस्थित होने के लिए आमंत्रित किया जाता है कैबिनेट की बैठक में। यानी ये जो स्वतंत्र प्रभार वाला राज्य मंत्री होता है इसके पास अपना खुद का विभाग होता है, स्वतंत्र विभाग इसके पास होता है, किसी मंत्री कैबिनेट मंत्री के अधीन ये नहीं होता। जबकि राज्य मंत्री क्या होता है, इसके पास किसी विभाग का स्वतंत्र प्रभार नहीं होता, वह कैबिनेट मंत्री के अधीन काम करता है और कैबिनेट मंत्री के जो विभाग होता है उसी विभाग में वो सहायता करता है। ऐसे मंत्री को उसका कैबिनेट मंत्री जो होता है कार्य आवंटित करता है। वो कैबिनेट मंत्री निश्चित करेगा कि जो कैबिनेट जो राज्य मंत्री है वो क्या काम करेगा। उसके अलावा उपमंत्री होते हैं, ऐसे मंत्री कैबिनेट मंत्री या स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री के अधीन काम करते हैं, क्योंकि स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री के पास भी अपना विभाग होता है, कैबिनेट मंत्री के पास भी अपना विभाग होता है। तो ये मंत्री जो होता है राज्य मंत्री इन दोनों के अधीन हो सकता है, या तो कैबिनेट मंत्री के अधीन होगा या स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री के अधीन होगा और वही उपमंत्री को कार्य देगा। प्रधानमंत्री जो होता है कैबिनेट मंत्रियों और स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्रियों के विभाग का आवंटन करता है। ध्यान दीजिएगा, प्रधानमंत्री का काम है ये, और अन्य मंत्रियों के कार्य का आवंटन उनके कैबिनेट मंत्री करते हैं। यानी कि कैबिनेट मंत्री और स्वतंत्र प्रभार वाले जो राज्य मंत्री होते हैं उनके विभाग का आवंटन का कार्य प्रधानमंत्री का है, और अन्य मंत्री होते हैं वो जो उपमंत्री या राज्य मंत्री होते हैं उनके कार्यों का आवंटन करते हैं, उनके विभागों का आवंटन नहीं करते। विभाग उनको राष्ट्र प्रधानमंत्री ही देते हैं और राष्ट्रपति उनको नियुक्त करते हैं। चलिए, उपमंत्री जो होते हैं लोकसभा या राज्यसभा से चुने जा सकते हैं। जो मंत्री एक सदन का सदस्य होता है वह दूसरे सदन में भी बोल सकता है, उसकी कार्यवाही में भाग ले सकता है, किंतु मंत्री मतदान उसी सदन में कर सकता है जिसका वह सदस्य है। ऐसा नहीं कि कोई जो मंत्री है वो राज्यसभा का सदस्य है तो वो लोकसभा की कार्यवाही में नहीं आएगा, या लोकसभा का अगर वो सदस्य है तो राज्यसभा की कार्यवाही में नहीं जाएगा। कोई भी मंत्री दोनों में से किसी भी सदन में जा सकता है, कार्यवाही में भाग ले सकता है, उस सदन में बोल सकता है, लेकिन मतदान की स्थिति में मतदान नहीं कर सकता है। मतदान वो वहीं करेगा जहां वो उसका सदस्य होता है। चलिए मंत्रिमंडल के या मंत्रियों के कार्यकाल की बारे बात करें तो संविधान के पचहत्तर दो के अनुसार मंत्री राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत या प्रसाद पर्यंत अपने पद पर आसीन रहते हैं, किंतु व्यावहारिक दृष्टिकोण से राष्ट्रपति की इच्छा का अभिप्राय है प्रधानमंत्री की इच्छा, क्योंकि जो राष्ट्रपति होता है वो इस मामले में प्रधानमंत्री की सलाह पर ही कार्य करता है कि कौन व्यक्ति मंत्री रहेगा और कौन व्यक्ति मंत्री नहीं रहेगा। और जब ये थे प्रधानमंत्री की सलाह पर होता है तो फिर ये राष्ट्रपति की इच्छा का मतलब होता है प्रधानमंत्री की इच्छा। यदि कोई मंत्री अयोग्य सिद्ध हो अथवा प्रधानमंत्री की नियुक्ति से सहमत ना हो तो प्रधानमंत्री उस मंत्री को त्यागपत्र देने पर विवश कर सकता है, और उसके बाद भी यदि वह त्यागपत्र नहीं देता तो प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति उसे बर्खास्त कर सकता है। तो इसलिए कहा जाता है कि जो मंत्री होते हैं वो राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत या प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। अब एक सिद्धांत होता है सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत। अनुच्छेद पचहत्तर थ्री के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। मंत्रिमंडल की यह संवैधानिक बाध्यता है, यानी संविधान के अंदर ये कहा गया है कि विधानमंडल यानी राज्यसभा या लोकसभा के निर्वाचित सदन का निर्वाचित सदन का विश्वास खोते ही शीघ्र पद त्याग कर दे। यानी कि लोकसभा के अंदर यदि वो अपना विश्वास खो देती है तो वो जो होता है उन उनको पद का त्याग करना पड़ता है, वो सरकार गिर जाती है। और यह सामूहिक उत्तरदायी लोकसभा के प्रति है, चाहे वह मंत्री राज्यसभा के भी हों चाहे ना हो। तो अगर लोकसभा में किसी मंत्री के विरुद्ध या मंत्रिमंडल के विरुद्ध कोई अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है या वो अपना विश्वास वहां से खो देते, विश्वास खोने का मतलब है उनके पास सरकार चलाने के लिए पचास प्रतिशत प्लस एक से अधिक संख्या नहीं होती सीटों की, और जब ये नहीं होती तो फिर वो उन्हें अपना त्यागपत्र देना होता है। यदि किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो संपूर्ण मंत्रिमंडल के लिए त्याग करना आवश्यक हो जाता है, अथवा पद त्याग न करने पर मंत्रिमंडल जो होता है राष्ट्रपति के विधानमंडल को भंग करने का परामर्श देता है, क्योंकि सदन निर्वाचन मंडल के मत का सही प्रतिनिधित्व नहीं करता है। देखिए, यदि किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो इसका मतलब यह है संबंधित सरकार के पास इतने संख्या नहीं है कि वो अपनी सरकार चला सकें। यदि उनके पास इतनी संख्या होती तो उस मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित ही नहीं हो सकता है, और यदि पारित हुआ तो मतलब सरकार जो है पूर्ण बहुमत में नहीं है। तो ऐसे समय पे क्या कर सकता है, या तो जो सरकार है वो खुद अपना मंत्रिमंडल है अपना त्यागपत्र दे दे, और नहीं करता तो राष्ट्रपति उसको फिर भंग कर का कर सकता है। चलिए, बात करेंगे राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की, तो राज्य के प्रधान के प्रति व्यक्तिगत उत्तरदायित्व का सिद्धांत अनुच्छेद पचहत्तर दो में समाविष्ट है, इसमें ये अंतर्निहित है। देखिए कैसे ये है कि मंत्री जो होते हैं राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे, यद्यपि सामूहिक रूप से मंत्रीगण जो होते हैं विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होते हैं, यानी कि विधानमंडल में विश्वास खोते ही या बहुमत खोते ही वो सरकार गिर जाएगी, किंतु मंत्री व्यक्तिगत रूप से कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी होंगे और विधानमंडल का विश्वास प्राप्त होने पर भी उन्हें पदच्युत किया जा सकता है। क्यों? देखिए, अगर कोई मंत्री है तो वो जो होता है व्यक्तिगत रूप से, निजी रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। क्यों होता है? क्योंकि राष्ट्रपति के पास ये शक्ति है कि वो किसी भी मंत्री को कभी भी पदच्युत कर सकता है, लेकिन वो कब करता है ऐसा? प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। लेकिन व्यावहारिक रूप से तो ये शक्ति राष्ट्रपति के पास ही, प्रधानमंत्री किसी को नहीं हटा सकता, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से कहेगा और राष्ट्रपति हटाएगा। तो वो जो मंत्री होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी माने जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। व्यावहारिक दृष्टिकोण से व्यक्तिगत रूप से मंत्रियों को पदच्युत करने के लिए प्रधानमंत्री ही राष्ट्रपति को सलाह देता है, इसलिए राष्ट्रपति की यह शक्ति के वास्तव में प्रधानमंत्री को अपने सहकर्मियों के संदर्भ में प्राप्त अप्रत्यक्ष शक्ति है, जैसा कि इंग्लैंड में ये व्यवस्था है। संविधान में यह भी उपबंध है कि कार्यपालिका के प्रधान को मंत्रियों ने क्या परामर्श दिया इसके विषय में न्यायालय कोई जांच नहीं करेगा। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है, कार्यपालिका का प्रधान यानी कि राष्ट्रपति को मंत्रियों ने पर, क्या परामर्श दिया, क्या सलाह दिया, इसके बारे में न्यायालय क्या जांच नहीं कर सकता है। अब देखेंगे मंत्रिमंडल के कार्य क्या होते हैं और उनकी शक्तियां क्या होती हैं। मंत्रिमंडल का जो गठन होता है प्रधानमंत्री की परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, परंतु व्यावहारिक रूप में कार्यपालिका की वास्तविक शक्ति मंत्रिमंडल में निहित होती है। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के परामर्श अनुसार अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है और भारत में मंत्रिमंडल के जो प्रमुख कार्य हैं वो ये हैं। देखिए, पहला जो कार्य है राष्ट्रीय नीतियों का निर्माण करना, कि जो देश होगा वो किन नीतियों को फॉलो करेगा, किन नीतियों पर चलेगा। मंत्रिमंडल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य राष्ट्रीय नीतियों का निर्धारण करना है कि हमें किन चीज़ों को को लेकर चलना है। मंत्रिमंडल के, के द्वारा यह निश्चय किया जाता है कि आंतरिक क्षेत्र में प्रशासन के विभिन्न विभागों के द्वारा और वैदेशिक क्षेत्र में दूसरे देशों के साथ संबंध के विषय में किस प्रकार की नीति अपनाई जाए, किससे हमें आ, दोस्ती रखना है, किससे दोस्ती नहीं रखना है, किसके साथ कैसा व्यवहार करना है, आंतरिक रूप से प्रशासन कैसे चलेगा, विभिन्न किस विभाग के पास क्या काम होगा, कैसे काम करेंगे, ये सारी के सारी चीज़ों का काम करने का दायित्व जो होता है वो मंत्रिमंडल के पास होता है।
मंत्रिमंडल के द्वारा नीति निर्धारित करने के बाद संबद्ध विभागों के द्वारा इस नीति के आधार पर विधेयक संसद में प्रस्तुत किए जाते हैं। कानून निर्माण कार्य करने का मंत्रिमंडल की इच्छा पर ही निर्भर करता है। मंत्रिमंडल जो होता है युद्ध और शांति दोनों स्थितियों में निर्णय लेता है कि मंत्रिमंडल ही राष्ट्रपति को सलाह देता है कि अब युद्ध की घोषणा की जाए या शांति की घोषणा की जाए। राष्ट्रपति के अभिभाषण को मंत्रिमंडल ही तैयार करता है और फिर विधि निर्माण में संसद का नेतृत्व करने का काम कौन करता है, वो भी मंत्रिमंडल करता है। मंत्रिमंडल जो होता है संसद का नेतृत्व करता है विधि निर्माण यानी कानून निर्माण के समय। दोनों सदनों के अध्यक्ष जो होते हैं मंत्रिमंडल के परामर्श से ही सदन की कार्यसूची तय करते हैं कि सदन के अंदर क्या कार्य होगा। यह निश्चित करते हैं कि प्रत्येक विषय को कितना समय प्रदान किया जाएगा, ये मंत्रिमंडल की सलाह पर होता है। संसद में अधिकांश जो विधेयक होते हैं मंत्रियों के द्वारा प्रस्तुत ही आ, किए जाते हैं। व्यवहारता राष्ट्रपति के अधिकारों का प्रयोग कौन करता है? मंत्रिमंडल ही करता है। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है, लेकिन व्यवहार में इसका प्रयोग कौन करता है? मंत्रिमंडल करता है, क्योंकि मंत्रिमंडल ही उस अध्यादेश को बनाता है और राष्ट्रपति उसे पारित करता है। मंत्रिमंडल के विभिन्न विभागों मंत्रिमंडल के सदस्य विभिन्न विभागों के अध्यक्ष होते हैं। वे अपने विभागों का संचालन और उनके कार्यों की देखरेख करने का काम मंत्रिमंडल के सदस्य करते हैं, यानी विभागों का काम भी मंत्रिमंडल द्वारा ही किया जाता है। अब देखेंगे लोकसभा के विघटन की शक्ति। देखिए, कानूनी तौर पर लोकसभा को भंग करने का अधिकार राष्ट्रपति को है, लेकिन राष्ट्रपति अपनी शक्ति का प्रयोग मंत्रिमंडल की सलाह पर ही करता है। इस प्रकार मंत्रिमंडल के पास ऐसी शक्ति है जिससे लोकसभा पर अंकुश रखा जा सका और सदन की अवधि से पहले ही उसे भंग किया जा सके। तो ये शक्ति किसके पास है? मंत्रिमंडल के पास। वित्तीय कार्य की बात करें तो देश की आर्थिक नीतियां निर्धारित करने का उत्तरदायित्व भी मंत्रिमंडल को होता है कि किस प्रकार से देश में आर्थिक कार्य क्रियाकलाप होंगे, कौन सी चीज़ें सरकार करेगी, कौन सी चीज़ें और लोग करेंगे। इसके अलावा बजट का निर्माण करने, नए कर लगाने, पुराने करों की दरों में हेरफेर करना आदि मंत्रिमंडल के काम है। मंत्रिमंडल की सहमति के पश्चात ही वित्त मंत्री जो होता है बजट लोकसभा में प्रस्तुत करता है और अन्य वित्तीय विधेयकों को भी मंत्रिमंडल लोकसभा में प्रस्तुत करता है। वैदेशिक संबंधों पर नियंत्रण की बात करें तो वैदेशिक मामलों में मंत्रिमंडल का पूरा नियंत्रण होता है, संसद का इसमें दखल बहुत कम होता है। विदेशी राज्यों के अध्यक्षों, सरकारों के साथ सभी वार्ताओं का संचालन प्रधानमंत्री या विदेश मंत्री या प्रधानमंत्री के किसी अन्य प्रतिनिधि द्वारा किया जाता है। ये सारे अधिकार प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल के पास होते हैं। जब वार्ताओं के परिणाम स्वरूप कोई संधि या समझौता हो जाता है तो संसद को उनके संबंध में सूचना दे दी जाती है और यदि आवश्यकता हुई तो संसद से उसकी स्वीकृति प्राप्त कर ली जाती है। वैदेशिक संबंधों के संचालन में संसद की भूमिका बहुत ही गौण होती है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि संसद से विदेशी मामलों में पूछा जाए कि हमें किससे किसके साथ कैसा संबंध रखना है। कई बार सरकार विदेशों के साथ गुप्त संधियां समझौते करती है और संसद को इस संबंध में सूचना नहीं भी दी जाती है, क्योंकि वैदेशिक संबंधों के संचालन में गोपनीयता की आवश्यकता होती है।
और इसी कारण यह मंत्रिमंडल के द्वारा ही की जाता है, संसद के द्वारा ये कार्य नहीं किया जाता है। अब नियुक्ति संबंधी बात करेंगे कि मंत्रिमंडल नियुक्ति संबंधी क्या क्या कार्य करता है। देखिए, संविधान के द्वारा राष्ट्रपति को जिन भी पदाधिकारियों को नियुक्ति करने की शक्ति प्रदान की गई है, व्यावहारिक रूप में उन सब की नियुक्ति मंत्रिमंडल के द्वारा ही की जाती है, क्योंकि मंत्रिमंडल ही उन लोगों की नियुक्ति की सलाह देता है और मंत्रिमंडल के परामर्श से ही संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य जो होते हैं, चाहे वो बारह सदस्य राज्यसभा में हो, चाहे वो दो सदस्य लोकसभा में हो, वो चुने जाते हैं। राज्यों के राज्यपाल, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च उच्च न्यायालय के न्याय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, महाधिवक्ता, महालेखा परीक्षक और सेना प्रमुखों की नियुक्ति मंत्रिमंडल के परामर्श से ही राष्ट्रपति साहब करते हैं। तो आज का ये वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको यह हमारा प्रयास कैसा लग रहा है। आप देख रहे थे D and K academy, जो है नंबर वन जे के चैनल। आज की बात करेंगे यहीं समाप्त। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।